तो अगले साल के एशिया कप और साथ ही साथ ओडीआई वर्ल्ड कप जो कि भारत में होना है, एशिया कप जो कि पाकिस्तान में होना है, इसको लेकर PCB और BCCI आमने सामने है और इसने अब एक नया टर्न ले लिया है। Ramiz Raja जो कि लगातार एक के बाद एक हमले बोल रहे हैं कि हम एशिया कप नहीं खेलेंगे, हम वर्ल्ड कप में अपनी टीम नहीं भेजेंगे, लेकिन ये पूरा माजरा क्या है, सबसे पहले जल्दी से आपको ये समझा देता हूं। दरअसल हुआ क्या कि BCCI की जो एटीन्थ नाइन्टी फर्स्ट एजीएम थी, वहां पर जो jay shah हैं जो कि BCCI के सचिव हैं और साथ ही साथ वो एशियन cricket काउंसिल के अध्यक्ष भी हैं, उन्होंने एक घोषणा कर दी कि भारत अगले साल यानी 2023 में एशिया कप के लिए पाकिस्तान नहीं जाएगा और साथ ही साथ वो एशिया कप एक न्यूट्रल वेन्यू पर रखवाया जाएगा जहां पर एशिया कप खेला जाएगा। ऐसे में PCB ने भी एक धमकी दे दी कि भैया अगर ऐसा हुआ तो हम भी वर्ल्ड कप के लिए भारत नहीं जाएंगे। और ऐसे में फिर आईसीसी की तरफ से कुछ जो क्वेरीज आई और क्योंकि इसका खमियाजा पाकिस्तान को भुगतना पड़ सकता है अगर वो वर्ल्ड कप के लिए नहीं जाता, तो ऐसे में पाकिस्तान ने यह भी कहा कि अगर एशिया कप भी हमसे छीना गया, न्यूट्रल वेन्यू पर रखा गया, तो Ramiz Raja ने कहा कि हम उससे भी पुल आउट कर लेंगे। तो अब उस पूरे सवाल पर Ramiz Raja ने जवाब दिया है। उन्होंने कहा है कि आप मुझे बताइए कि ये हमने बहस शुरुआत नहीं की है, ये शुरुआत की है jay shah ने, BCCI ने। आप उनसे ये सवाल पूछिए क्योंकि 14 साल में पहली बार ऐसा हो रहा था कि पाकिस्तान में आकर भारतीय cricket टीम खेलने वाली थी। ऐसे में उन्होंने अक्टूबर में यह घोषणा क्यों कर दी, और वो जबकि एशियन cricket काउंसिल के अध्यक्ष भी हैं और साथ ही साथ BCCI के सचिव भी हैं, तो उन्होंने ऐसा क्यों कहा, ये तो आप उनसे पूछिए क्योंकि हमने तो सिर्फ जवाब दिया है। इसके आगे उन्होंने यह भी कहा कि आप हमें कह रहे हैं कि BCCI आप जो पाकिस्तान टीम है वो पुल आउट कर लेगी, मेरा यह सवाल है, ये Ramiz Raja ने कहा कि what happens, यानी कि आ, क्या होगा अगर पाकिस्तान की जो सरकार है वो पाकिस्तान टीम को भारत जाने से मना कर दे। बिल्कुल मना कर सकती है, जैसे कि भारत मना कर सकता है वैसे ही पाकिस्तान भी मना कर सकती है। तो इसका कोई जवाब नहीं था, ये उन्होंने सवाल पूछ लिया कि फिर आप क्या करेंगे, फिर आईसीसी क्या करेगा। और दूसरी चीज उन्होंने ये कहा कि ये बहुत ही एक इमोशनल सब्जेक्ट है यहां पर, और ये एक तरीके से BCCI ने इसकी शुरुआत की है, हमें तो उसका जवाब देना होगा। इसके आगे वो कहते हैं कि आप लोगों ने देखा कि क्या हुआ वर्ल्ड कप में, नब्बे हजार फैंस जो हैं वो एमसीजी पर उतरे जब भारत और पाकिस्तान का cricket हुआ। तो मैं आईसीसी से थोड़ा निराश हूं, ये Ramiz Raja ने आईसीसी पर तंज कसते हुए कहा। उन्होंने कहा कि आप सीख ले सकते हैं FIFA से, यानी फुटबॉल की जो बॉडी है, आधिकारिक बॉडी, अंतर्राष्ट्रीय बॉडी FIFA, फुटबॉल जो एसोसिएशन है अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल का, आ, उन्होंने कहा कि आप उससे सीख ले सकते हैं फीफा प्रेसिडेंट से, आ, कि उनसे जब यही यही सवाल था कि यूएस जो है वो ईरान में आकर कैसे, यूएस जो है वो ईरान से कैसे खेलेगा, तो ईरान के साथ इतने सारे मुद्दे हैं, विमेंस राइट का मुद्दा है, तो उन्होंने फीफा प्रेसिडेंट ने वो बॉल उठाई और उन्होंने कहा फुटबॉल को दिखाते हुए कि this can solve a lot of issues, यानी ये फुटबॉल जो है वो बहुत से मुद्दे खत्म कर देता है। और यही मैं भी कहना चाह रहा हूं, ये Ramiz Raja ने कहा कि through sport we can take care of tribe mentality, I feel let the bat and ball talk, यानी उनका कहना है कि भारत को पाकिस्तान में आना चाहिए, खेलना चाहिए और cricket को राजनीति से दूर रखना चाहिए। ये Ramiz Raja की बात थी। लेकिन फिर बात वहीं आ जाती है, क्या आप भारतीय खिलाड़ियों की सुरक्षा की गारंटी लेंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है और इसी सवाल के साथ मैं आपको छोड़ जाता हूं। आप देख रहे हैं sports chat, मैं हूं shashank singh. कैसा लगा आपको ये आ, खबर, ये जरूर बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। नमस्कार।